बिहार में एक प्रशांत किशोर अपनी पद यात्रा करते करते सभी जगह बिहार में जाते हैं, कहते हैं कि नीतीश कुमार ये किए बिहार के लिए, लालू यादव वो किए। यानी बिहार की जो स्थिति है, बिहार की स्थिति बदलने के लिए वो काफ़ी चिंतित दिख रहे हैं और सभी दलों को वो सुझाव देते रहते हैं। इस समय वो आरजेडी को सुझाव देते हुए नज़र आ रहे हैं कि आरजेडी अगर ये काम करे तो नीतीश कुमार को हराया जा सकता है, बीजेपी को हराया जा सकता है। और प्रशांत किशोर के बारे में कहा यह जा रहा है कि लोकसभा चुनाव तो नहीं लड़े, लेकिन विधानसभा चुनाव वो लड़ेंगे। लेकिन एक सवाल खड़ा होता है कि प्रशांत किशोर आरजेडी, जेडीयू, भाजपा के लिए तो सवाल खड़े करते हैं, लेकिन अभी तक वो ये नहीं बता पाए कि आपके पास बिहार के लिए क्या विजन है। ठीक है, आपके हिसाब से बिहार में समस्याओं का अंबार है, इसमें कोई दो राय नहीं है। बिहार में आज भी बहुत सारी ऐसी सम, समस्याएँ हैं जिस पे काम किया जाना चाहिए, लेकिन नहीं हुआ है। लेकिन एक बात प्रशांत किशोर की समझ में आता है कि वो ये कहते हैं कि लालू यादव जात की राजनीति नहीं करते। अगर वो जात की राजनीति करते तो वो यादवों से कहते कि यादवों में सबसे जो है होशियार और तेज तर्रार है उसको बिहार के मुख्यमंत्री बनाया जाए और सब यादव मिलकर उसको सपोर्ट करो। लेकिन वो ऐसा नहीं कहते हैं, वो कहते हैं कि तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बनाओ और सब यादव मिलकर सपोर्ट करो। यानी अपने बेटे को आगे बढ़ाने के लिए तो वो बात करते हैं, लेकिन उनके पास यादवों के लिए कोई विजन नहीं है। तो ये प्रशांत किशोर का कहना, ये बात तो समझ आती है। और साथ ही वो यह भी कहते हैं कि लालू यादव बिहार में ये सही है कि गरीबों को जगाए, लेकिन यह भी सही है कि गरीबों को अनपढ़ और बेवकूफ़ बनाकर रखे, शिक्षा व्यवस्था को चौपट कर दिए, इसीलिए कि गरीब अपने हक की लड़ाई न लड़े, अपना हक ना मांगे। ये बात उनकी समझ में आती है। अब वो कहते हैं कि जब तक आपके बच्चे पढ़ेंगे नहीं तब तक आप अपने अधिकारों के लिए लड़ेंगे नहीं। पाँच के जी राशन देने से आपका भला नहीं होगा और फ्री बिजली पानी कुछ भी देने से आपका परिवार आपका भला नहीं होगा। तो भला कैसे होगा? इसके लिए उनके पास भी कोई विजन नहीं है, बताते नहीं है। लेकिन वो ये ज़रूर कहते हैं कि बच्चों को पढ़ाइए। तो प्रशांत किशोर को शायद ये नहीं दिखता है कि भले ही बिहार का शिक्षा व्यवस्था खराब था, शायद अभी भी कुछ है, लेकिन आज बिहार में पचहत्तर परसेंट से ज़्यादा बच्चे स्कूल जा रहे हैं, पढ़ रहे हैं, पचहत्तर परसेंट के अस्सी परसेंट से ज़्यादा, और वो पढ़ रहे हैं। तो जिस चीज़ की चिंता वो ज़ाहिर कर रहे हैं, उसमें सुधार बिहार में हुआ है। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है कि आज लड़कियाँ भी सरकारी स्कूल में पढ़ने जाती है साइकिल चलाकर। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है कि आज सरकारी स्कूल में शिक्षकों की संख्या बढ़ी है, बच्चों की संख्या बढ़ी है, भले ही पढ़ाई का स्तर में सुधार हुआ हो या ना हुआ हो, लेकिन पहले के मुकाबले आज स्थिति ठीक है। तो प्रशांत किशोर पहले यह स्पष्ट कर दें कि आप बिहार के लिए करना क्या चाहते हैं, आपके पास विजन क्या है, आप बिहार को कैसे बदलेंगे, बिहार में फैक्ट्री कैसे लाएंगे, क्योंकि बिहार में लॉ एंड ऑर्डर की एक समस्या बहुत ख़राब है और यही कारण है कि बिहार में फैक्ट्रियां नहीं आती है। डर है इंडस्ट्री एरिया को अगर कोई लाना चाहे बिहार में, कहीं भी बसाना चाहे, तो जो फैक्ट्री लगाना चाहते हैं उनको ये डर होता है कि बिहार में फैक्ट्री को लूट लिया जाएगा, क्योंकि बिहार का जो स्थिति है कानून व्यवस्था का, ये सबको पता है। तो आपके पास क्या विजन है, कैसे आप अचानक से एकदम से चमत्कार कर देंगे आप? जो काम पंद्रह साल लालू यादव, अठारह उन्नीस साल नीतीश कुमार नहीं कर पाए, क्या गारंटी है कि आप कर लेंगे? तो प्रशांत किशोर अपना विजन स्पष्ट करें, क्योंकि बिहार की जनता जब तक जात पात से ऊपर नहीं उठेगी तब तक बिहार में तरक्की हो ये संभव ही नहीं है। और कोई पार्टी जब तक अपना विजन ना बताए कि हम इस तरीके से बिहार को बदलेंगे, बिहार की इस समस्या को ख़त्म करने के हमारे पास ये प्लान है, तब तक भरोसा भी नहीं किया जा सकता है। तो ये स्थिति है बिहार की राजनीति दलों की, जो एक दूसरे पर आरोप तो लगाते हैं लेकिन स्पष्ट विजन किसी के पास नहीं है।